विद्यार्थियों विद्यार्थियों, अब तो आपकी मौज होने वाली है। आप जो है सभी काम छोड़कर, सभी काम छोड़कर कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान की परीक्षा के लिए ये प्रश्न को जरूर याद कर लीजिए। ये प्रश्न है हमारा नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत और अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत किसे कहते हैं। तो बच्चों इस प्रश्न को जो हम यहाँ पर अच्छे समझने वाले हैं, आप इसे अच्छे समझ कर तुरंत आप जो है इसे याद कर लीजिए, रट लीजिए, आपको आसानी से याद यहाँ पर हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ हमें यहाँ पर सम, हम समझते हैं नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत या फिर हम इसे कहते हैं अच्छी ऊर्जा। तो बच्चों इसे हम समझते हैं ये बेसारी, इसमें बेसारी ऊर्जा शामिल है जो प्रदूषण कारक नहीं है तथा जिनके स्रोत का क्षय नहीं होता या जिनके स्रोत का पुनः भरण यहाँ पर हो सकता है। मतलब कि जो नवीकरणीय नाम से स्पष्ट है, जिसे हम जो है पुनः नवीन यानी कि नया बना सकते हैं, है ना, जो कि प्रदूषण कारक नहीं होती है, जो पर्यावरण में जो है प्रदूषण नहीं फैलाती है। और बच्चों यदि हमने इनका एक बार उपयोग कर लिया तो हम उसे जो है पुनः प्राप्त यहाँ पर कर सकते हैं, बार बार जो है हम उसका रिसाइकल भी कर सकते हैं। जैसे कि बच्चों सौर ऊर्जा यानी कि सूर्य से आने वाली ऊर्जा, पवन यानी कि वायु ऊर्जा, हवा ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, बायोमास, जैव ईंधन आदि जो है नवीकरणीय ऊर्जा के कुछ उदाहरण है। बच्चों ये सारे उदाहरण आप देख रहे हैं, ये इन सभी को जो है हम पुनः यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। यदि हमने इनका एक बार उपयोग कर लिया तो हम इन्हें जो है पुनः यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों अब हम समझते हैं अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत। नवीकरणीय का उल्टा अनवीकरणीय। वे प्राकृतिक संसाधन जिनका नवीकरणीय संभव नहीं है, उनका स्टॉक बृहद होता हुआ भी सीमित है, है ना। मतलब कि हमने इनका जो है एक बार उपयोग कर लिया तो हम जो उनका जो है दोबारा उपयोग नहीं कर सकते। जैसे कि बच्चों जीवाश्म ऊर्जा संसाधन और लोहा, सीसा, एल्यूमिनियम, यूरेनियम, खनिज आदि। जैसे बच्चों आपने देखा हो बच्चों पेट्रोल जो है बच्चों बहुत ही कम मात्रा में पृथ्वी पर बचा हुआ है, हम जो है इसका लगातार उपयोग कर रहे हैं।
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp number save कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको फोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 सेकंड में आपको उसका तुरंत Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE board और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल whatsapp कीजिए और अपने सारे डाउट clear कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
जो पेट्रोल बच्चों यदि हम उसका जो है एक बार उपयोग कर ले रहे तो बच्चों जो है हम उसे दोबारा प्राप्त नहीं कर पा रहा है। पेट्रोल जो है बहुत कम मात्रा में बचा हुआ है। इसी प्रकार बच्चों जो लोहा है, लोहा भी जो है पृथ्वी में सीमित है, सीसा भी पृथ्वी में सीमित है। तो बच्चों ये सभी क्या बच्चों अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, यानी कि हम इनका जो है पुनः यहाँ पर बना नहीं सकते, पुनः इन्हें हम प्राप्त नहीं कर सकते। तो बच्चों आपको मैंने समझा दिया हूँ, आप इसे फटाफट याद कर लीजिए। Very most I M P, very very most I M P question है, फटाफट से इसे याद कर लीजिए।